नमस्कार जी स्वाकत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर और आज के जो टोपिक पे गर बात करेंगे तो सीब टोकन के बार में जो मैंने दो टार्गेट बताया थे सम्तिंग जो मैंने आपको यह टेलेग्राम के उपर अपडेड भी दिया था कि भाई साब यह विन जैसा भी कर सकता है जैसे की विन ने अप्रेल में लगबग किया था ठीक है और उसी तरह से यहां पे भी होआ है लगबग 20% कल से 20-25% डाउन हो चुका ठीक है तो उसी के बारे में आज बात करेंगे और अगर कोई मार्केट के सबसे अगर सीब टोकन की बात करते हैं तो सी बात करते हैं कि जो टार्गेट क्या होगा इसका वही देख लेते हैं तो उसके पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लिए इसको और टेलेग्राम ग्रूप वीडियो की डिसक्राइब में दिया है वहाँ पर जोइन हुजा है जहां पर में आपके सामने कुछ भी नहीं कर रहा हूं पहले से मेरा जो ट्रेडिग चार्ट है आप पहले वाले वीडियो में जा कर लोगिन कर रहा है व्यूग और यह मैंने इसको ।ो वेट करी करिए आपके सामने हैं जो भी है प्रन्तु जो भी जो इसका टार्गेट होगा जो ने बताया था यह उसी तरह से उसका टार्गेट होगा और वही आज यह चेक करेंगे ठीक है तो यहां पर हम जो चेक करेंगे है तो हिए आप चेक कर सकते हैं मैंने जो टार्गेट बताया थे यहां पर और की द्ल को ओपन करते हैं और मैंने यह भी बताया था कि बाई सबगर जो टार्गेट है के टार्गेट अगर लेकर चलते हैं तो कहां तक क्या जा सकता है ठीक है ठीक है तो पहले वाले वीडियो आप जाके देख सकते हैं वीडियो की डिसकुशन में लिंक मिल जाएगा या फिर आप यहां पर जा सकते हैं ट्रांसफर्स फॉर एक्जामपल कहां तक जाएगा यह आप चेक कर सकते हैं यह इस वीडियो म वाले इसका ठीक है अगर यहां पर मैं बताया था बैसा अगर यहां पर करता है तो उपर जाएगा पर इसको को कर खर के उपर जाए कि वापिस निचे गिरा यहां से सपोर्ट भी निलिया और ब्रेक ओड और यहां तक पहुच गया और अब जो इसका टार्गेट होगा और क्या स्पास और यहां पर अगर यहां से वापिस ब्रेक आउट करता है तो वापिस मत पूछिए इसका टारगेट यहां तक भी जा सकता है वापिस जिरो पॉइंट डबल जिरो डबल जिरो डबल त्री के आसपास ठीक है तो मार्केट है देखो कोई व्रोसा नहीं है परन्तु जो यह नों ने यहां पर इतियास दो रहाया है यह वाला यह आप चेक का सकते हैं मैं आपको बताऊंगा विन का भी ऐसे बताऊंगा सेम सिस्टम मिन का भी हुआ था और यहां पर इसका टार्गेट यह भी है यह भी है उसके बाद में अब जाने का चांस भी है ठीक है तो दोनों टार्गेट हो सकता है मैं आपको अभी बता रहा है यहां से ब्रेक आउट हुआ फोर वन से ब्रेक आउट हुआ ठीक है तो 32 क्या सपास अगर यहां से ब्रेक वरोता है तो बात अलग है पर तो यह होना मुस्किल है यहां तक तो जाना ही है डबल फाई फाई थरी के आसपास पर तो यहां से निचे भी अगर जाता है तो वापीस मैं बोल रहा हूं 0.000003235 के आसपास जा सकता है ठीक है अब मैं बात करूँगा कि यहां पर विन को इनकी मैं इनको बता रहा हूं कि मैंने कल टेलिग्राम में भी तीन चार दिन पहले बताया था कि भाई साब जैसे विन ने किया था वही यह कर रहा है ठीक है यहां से पंप हुआ उपर गया काफियत तक उपर गया था यहां से गिरते हुए यहां से गिरते हुए पूरा निच्चे आया आप चेक कर सकते हैं यहां से यह ब्रेक आउट हुआ यहां तक आया वापिस अप गया वापिस निच्चे आया वापस तूड़के वापस निच्चा आगे एकदम लेवल पे तो यह आप देखिए इसको अच्छी तरह से यह आप चेक कर सकते हैं और यही सेम सिस्टम इनका भी हो रहा है जो मैं आपको बता जाता हूँ यह आप चेक कर दिया है ठीक है यह आप देखिए सेम कोई डिफरेंस नहीं है सब कुछ सेम है तो अगर उस हिसाब से चलते हैं तो वापिस यह उसकी पोजिशन पे भी आ सकता है फोर एक्जामपल इस जगह ठीक है अगर उसी तरह से यह चलेगा तो 01000021 के आस पास पास भी आ सकता है ठीक है तो यह मार्केट चलता रहता है अभी तक तो सपोर्ट लेवल के हैं अगर यहां से क्रोस ओवर करता है तो टार्गेट 0000312 के आस पास रहेगा अगर यहां से अब जाता है तो नेक्स टार्गेट यह यहां से सपोर्ट लेते हुए जाएगा तो बाद में 000012 के आस पास रहने वाल यहां तक तो फाइव थरी के आसपास तो जाए गए जाएगा परन्तु देखने क्या होता है तो थैंक्यू सो मच वीडियो चल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए आपके अपने यूटुब चैनल को और आपके जो भी आप इन्वेश्मेंट करते हो कहीं पे भी तो अपनी रिक्स पर करिएगा दूसरी बात की मार्केट है कुछ भी हो सकता है तीसरी बात की सीरी सी बात है देखो मार्केट में आये हो तो प्रोफिट भी है तो लोस भी है ठीक है तो थैंक्यू सो मच धन्यवाद